जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं छत्तीसगढ़ प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी कि CGPEB, जिसको आप अन्य नाम CG Vyapam के नाम से भी जानते हैं, पटवारी भर्ती 2022 ऑनलाइन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको पटवारी की भर्ती का फॉर्म फिलअप करना है और आप लोग इस वीडियो को देख करके इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के DESCRIPTION में मिल जाएगा। जैसे ही आप ये लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आप जान सकते हैं कि ये भर्ती 301 पदों पर निकाली है। बारहवीं पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। आप लोग ये फॉर्म 4 मार्च 2022 से लेकर के आ, 22 मार्च 2022 तक भर पाएंगे। एग्जाम डेट आपकी 10 अप्रैल 2022 रखी गई है। नीचे आप यहां पर आपकी district wise vacancy detail check कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी डिटेल में क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, एप्लीकेशन फीस देख सकते हैं, एग्जाम पैटर्न और सिलेबस भी यहाँ पर दिया गया है। एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के बारे में मैंने वीडियो भी बना रखी है, इस वीडियो को वॉच करके आप डिटेल में इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो अगर आप इसमें एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक इसके ऊपर क्लिक करना है। अब गाइज मैं आपको बताना चाहूँगा छत्तीसगढ़ पटवारी बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है और चक्षु पब्लिकेशन इंडिया का बिगेस्ट बुक पब्लिकेशन हाउस है। तो चलिए यहाँ पर इस बुक की हाइलाइट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इस बुक के अंदर आपको 3000 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलने वाले हैं। साथ ही आपको इन प्रश्नों का व्याख्यात्मक यानी कि एक्सप्लेनेशन भी दिया गया है और इसके अंदर जितनी भी जानकारी आपको दी गई है ये सभी आपकी रियल सिलेबस के अकॉर्डिंग दी गई है। जो जो सब्जेक्ट आपके एग्जाम के अंदर इंक्लूड किए गए हैं पटवारी के, उन्हीं के अकॉर्डिंग यहाँ पर इस बुक को बनाया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इसी बुक के अंदर आपको तीन सोल्ड पेपर मिलेंगे 2016, 2017, 2019 के साथ में। आपको बोले कि वर्ष 2019 के सोल्ड पेपर का समावेश भी आपको इस बुक के अंदर दिया गया है, जो कि इस बुक को और भी बेहतर बनाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारी डिटेल्स इस बुक के अंदर मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको इस बुक की जो एक समरी है वो देखने को मिल जाएगी कि क्या क्या इस बुक के अंदर आपको मिलने वाला है। बेसिकली एक बेहतरीन बुक है। अगर आप कोई भी बेस्ट बुक सर्च कर रहे हैं तो आपकी जो सर्चिंग है वो इस बुक के ऊपर आकर के ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये इतनी बेस्ट बुक है कि आपको एक बार इसको देखने के बाद कहीं और पर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसलिए मेरी सजेशन यही है कि अगर आप मेरे से पूछना चाहेंगे कि कौन सी बुक से हम प्रिपरेशन करें तो आप इस बुक से कर सकते हैं। और गाइज इसके अलावा इनका पटवारी का प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसको लेकर के आप आपकी प्रिपरेशन और भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो आपको वीडियो के DESCRIPTION में बुक को और प्रैक्टिस सेट को परचेज करने का लिंक दिया है, जाइए परचेज कर लीजिए। कोई सवाल डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, जाइए परचेज कर लीजिए। अप्लाई ऑनलाइन लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर आप इसका डिटेल्ड में एडवर्टाइजमेंट भी रीड कर सकते हैं, अन्य इंस्ट्रक्शंस भी देख सकते हैं, सिलेबस भी देख सकते हैं। बट अभी आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहां पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। आपको बोला है कि ऑनलाइन आवेदन के साथ अभ्यर्थी की जाति, जन्मतिथि, स्थानीय निवासी आदि संबंधी प्रमाण पत्र नहीं लिए जा रहे हैं, यानी कि डॉक्यूमेंट्स आपसे अभी नहीं लिए जा रहे हैं। अभ्यर्थी के सभी प्रमाण पत्र का परीक्षण नियुक्त नियुक्तिकर्ता प्राधिकारी द्वारा नियुक्ति के पूर्व की जाएगी, यानी कि उसके बाद में ही आपसे ये डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे। इसके बाद साथ ही आपको बोला कि अगर आपसे फॉर्म में कोई मिस्टेक हो जाती है तो आपको उसके लिए अलग से तीन दिन का समय दिया जाएगा। अब चलिए फॉर्म भरना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपसे बोला कि क्या आप विज्ञापित पद के लिए शैक्षिक अर्हता रखते हैं, यानी कि जो क्वालिफिकेशन मांगी है क्या आपके पास वो है, तो आपको यहाँ पर हाँ कर देना है। हाँ करने के बाद में यहाँ पर आपसे पूछा कि क्या आप छत्तीसगढ़ के स्थायी निवासी यानी कि मूल निवासी है, तो आपको यहाँ पर हाँ करना है, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो आप इसमें एलिजिबल नहीं हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद आप छत्तीसगढ़ के कौन से जिले के निवासी है वो जिला आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आपका फोटो अपलोड करना है। जो आपका फोटो है इसका साइज आपका 40 से 60 केबी के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जहाँ पर आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर इस फोटो को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपकी फाइल यहाँ पर आ जाएगी। आपको अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करना है। अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका फोटो आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको आपका सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर का साइज आपका 20 से 40 केबी के बीच में होना चाहिए। तो जहां पर भी आपका सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करें, यहां से ओपन करें और अपलोड सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करके यहां से आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आपका सिग्नेचर भी यहां पर आ चुका है। फिर आती है बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो यहां पर आपको आपका नाम टेंथ की मार्कशीट के अनुसार एंटर कर देना है। सिलेक्ट रिलेशन टाइप, तो यहाँ पर आपको बताना है कि आप नेक्स्ट नेम किसका दे रहे हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर फादर सेलेक्ट करता हूँ, फिर यहाँ पर आपको फादर का नेम देना है। इसमें आप फादर और आपके हस्बैंड या फिर माताजी का नाम दे सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर इसको एंटर कर देते हैं। ये एंटर करने के बाद दोस्तों नीचे आती है डेट ऑफ बर्थ, तो आपको यहाँ पर डे के ऊपर क्लिक करके पहले डे सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ से मंथ और इसके बाद में जो भी आपका ईयर है वो ईयर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर आता है जेंडर, आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों आपकी कास्ट कैटेगरी कौन सी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए हम यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। क्या आप एक्स सर्विस मैन है? अगर है तो यस कीजिएगा, नहीं तो आपको नो करना है। आपकी फीस का अमाउंट आपकी कास्ट कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड अनमैरिड, वो आपको सिलेक्ट करना है। फिर आता है एड्रेस, तो जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। जो भी आपका एड्रेस है पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर इस एड्रेस को फिल कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको आपके विलेज पोस्ट ऑफिस का नाम देना है। स्टेट यहाँ से आपको छत्तीसगढ़ सेलेक्ट कर लेनी है। Then यहाँ पर दोस्तों आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है वो आपको सिलेक्ट करनी होगी। इसके अलावा अगर आपकी कोई अन्य डिटेल है वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर आपका पिन कोड डाल दीजिए। आप इन दो बॉक्स को खाली छोड़ सकते हैं अगर आप छोड़ना चाहें। अगर आपकी कोई डिस्ट्रिक्ट है तो आप यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट नेम दे दीजिएगा, अलग डिस्ट्रिक्ट होगी तब। इसके बाद दोस्तों आपको आपका रीजन सेलेक्ट करना है, शहरी है या फिर ग्रामीण है। फिर आता है मोबाइल नंबर, आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है। आपकी जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी। फिर आता है एग्जाम सेंटर, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जो भी आप एग्जाम सेंटर रखना चाहते हो वही आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये डिक्लेरेशन आपके सामने है, आपको यहाँ पर I agree के ऊपर क्लिक करना है और जो कैप्चा कोड आप देख रहे हो वो कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद आपको नीचे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आपके फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। आपको पूरी जानकारी चेक करते हुए नीचे आना है। नीचे आकर के आपको बोला है भुगतान अनुभाग में जाने से पहले नीचे अपनी प्रविष्टियों की पुष्टि करें, यानी कि आपको पूरी जानकारी वेरीफाई कर लेनी है। अगर आप दोबारा से वेरीफाई करना चाहते हैं तो आप वापस जाए के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप आपको लगता है कि सभी जानकारी सही है, कोई भी चेंजेस आप नहीं करना चाहते, तो आप यहाँ पर नीचे पे के ऊपर क्लिक करें। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना कि आप किस गेटवे के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं। दो गेटवे यहाँ पर दी है, कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आ, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको प्रोसीड टू पे इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अब आपको पेमेंट के मेन पेज पर ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो देख लीजिए आपके सामने पेमेंट का पेज आ चुका है। नेट बैंकिंग के माध्यम से आप यहाँ पर कर सकते हैं, कार्ड्स के माध्यम पर आप करना चाहे तो इसके ऊपर क्लिक करके कर सकते हैं। किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग और किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड चल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट करते हैं, फिर डेबिट कार्ड सेलेक्ट करते हैं, फिर यहाँ से आपको बताना है कि आपका कार्ड टाइप क्या है, जो भी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद ये सब जानकारी आपको भरनी है। भरने के बाद जैसे ही पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, ओटीपी वेरीफाई करेंगे, उसके बाद जैसे ही आपकी फीस अकाउंट से कट हो जाएगी आपको इसी वेबसाइट के ऊपर रिडायरेक्ट किया जाएगा जहां से आपने फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट किया था और आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे। इस प्रकार से आप लोग Chhattisgarh Patwari online form 2022 को भर पाएंगे। जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev host को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर ले। Thanks for watching. जय हिंद।